वेरी गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? सभी लोग बढ़िया होंगे, बिंदास होंगे। हम लोग लाइव आ चुके हैं। सभी लोग फटाफट वीडियो को शेयर कर दें और आप सभी लोग मस्त होंगे, बिंदास होंगे, झकास होंगे। स्टार्ट करें अपने session को। तो percentage हम लोग स्टार्ट कर रहे थे। लास्ट क्लास में हमने percentage डिस्कस किया था। अब डिस्कस करते हैं आप लोगों को percentage में आज जो हमारा पार्ट टू है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। वैसे आप सभी लोग बढ़िया होंगे, बिंदास होंगे, लाइव हो चुके हैं हम लोग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को बच्चों। ओके, <clears throat> चलिए let's start. तो आप सभी लोग बच्चों फटाफट देखो, स्पेशल क्लास हमारी 11 बजे होती है। सब लोग डेली स्पेशल क्लास जरूर ज्वाइन किया करें। डेली 11 एम पे स्पेशल क्लास होती है। इस स्पेशल क्लास को आप सभी लोग ज्वाइन जरूर किया करें। अच्छा, सभी लोग कमेंट भी करते जाएं बच्चों, फटाफट वीडियो को लाइक करते जाएं। ये हमारे SSC subscription के प्राइस हैं, जिसमें यदि आप रेफरल कोड नितिन यूज करते हैं दस percent डिस्काउंट मिलेगा one year, two year, four year के। यदि ये परचेस करते हैं तो आपको बहुत सारे फीचर्स मिलेंगे, personal guideline, study planner, live test, weekly test, ये सारी चीजें आपको मिलेंगी साथ में। टॉपिक पे आते हैं। <clears throat> कल हमने यहाँ पे क्वेश्चन डिस्कस किया था, आप सभी को ये क्वेश्चन क्लियर हुआ था कि नहीं? चलो इसी क्वेश्चन से हम लोग डिस्कस करना, भी हम लोगों ने कल जो क्वेश्चन डिस्कस किए थे यहाँ तक क्वेश्चन हो चुके थे शायद, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन से डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। सभी लोग बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, और आप लोगों का थर्टी सेकंड ये है, फटाफट बताएं बच्चों। थर्टी सेकंड है आपकी स्क्रीन पर, फटाफट बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। सभी लोग बताएं बच्चों, सभी लोग बताएं क्या आएगा आंसर। फटाफट बताएं, आपका टाइम हो चुका है। चलिए स्टार्ट करते हैं। ए बी से चालीस percent अधिक है, जैसे हमने लिखा ए बी से चालीस percent अधिक है, हमने लिखा ए बी से चालीस percent अधिक है। ये ए हुआ, ये बी हुआ, ए बी से चालीस percent अधिक है। यदि ए हंड्रेड है, ए ए बी से यदि बी हंड्रेड है तो ए कितना होगा, वन फोर्टी होगा कि नहीं बच्चों? बोलो हाँ कि ना। ठीक है, आपका वन फोर्टी होगा कि नहीं? अच्छा सभी लोग एक बार वीडियो को आ, कमेंट कर भी कर दें, फोर्टी होगा बच्चों। अच्छा ए वन फोर्टी होगा, ये हंड्रेड हुआ। अभी आपसे बोला गया कि ए फोर्टी हुआ, बी हंड्रेड हुआ। अब आपसे ये बोला गया कि बी ए से कितना percent कम है, बच्चा कितना percent कम है, बोलो कितना percent कम है? चालीस कम है कितने पे?
140 पे गुणे सौ, यही तो लिखेंगे भैया। 40 कम है कितने पे? 140 पे। तो आप इसे कट करेंगे, 0 से 0, ये 2 आ जाएगा, 7 आ जाएगा, 200 अपॉन 7 आपका आंसर क्या डी होगा? बोलो बच्चों, डी ऑप्शन होगा। सभी लोग अच्छा वीडियो को लाइक भी करते जाए फटाफट, ठीक है। ये आपका आंसर हो गया। कह रहे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमने सॉल्व कर दिया। सभी लोग इस पे ट्राई करें इस क्वेश्चन का आंसर। वैसे ये क्वेश्चन हो चुके थे कल और हम लोग यहाँ पे आ चुके थे, ठीक है। इसे ट्राई करें, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा फटाफट। टाइमर आपका ये है, फटाफट ट्राई करें। Nancy Sharma D, very good. सभी लोग ट्राई करें, फटाफट ट्राई करें। What should be correct answer. चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है ए की आय बी से 20% अधिक है, 24% अधिक है। ए की आय बी से 24% अधिक है। मेरे भाई देखो, ए की आय बी से, यदि बी 100 है तो ए की 124 होगा क्या? बोलो, क्या बी 100 है तो ए 124? भैया कह रहा है ए की आय बी से 24% अधिक है, बी 100 होगा तो ए, तो भैया ए की आय तुलना में कितना percent कम है? तो कितना कम है? 24 कम है। किससे कम है? 100 से कम होता तो 100 से 24 माइनस होता ना। 124 से 100, 100 कितना कम है? एक चौबीस, चौबीस किससे कम है? 124 से 100 से? 124 से, तो नीचे 124 आएगा गुणे 100। अच्छा हम इसे 4 से डिवाइड करेंगे, चार तीन बारह, चार एक नम चार, चार छंग चौबीस, छह सौ कितना आ जाएगा? छह सौ बटे इकतीस। छह सौ बटे इकतीस कौन सा percent? D percent. क्या आपको ये क्लियर हो पाया? छह सौ बटे इकतीस। वेरी गुड नैन्सी सरन। अगला क्वेश्चन ट्राई करो। यदि किसी शहर की जनसंख्या चार पांच percent में दूसरे बार चार percent कमी हो जाती, वर्ष के अंतान में इतनी संख्या थी तो पहले कितनी थी? सभी लोग इस क्वेश्चन को ट्राई करें। पोल आपका ये है, फटाफट देखें। देखो सक्सेसिव इंक्रीमेंट सक्सेसिव डिक्रीमेंट आपसे पूछा है। सभी लोग ट्राई करें, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा फटाफट बताएं। समझे बच्चों? <clears throat> सभी लोग बताएं फटाफट। इसमें भी डी बता रहे हैं। चलिए इसमें देखते हैं हम लोग। यह कह रहा है कि किसी शहर की जनसंख्या पांच percent का फ्रैक्शन पार्ट कितना होता है मेरे भाइयों? एक बटे बीस। फिर कह रहा है चार percent, चार percent का फ्रैक्शन पार्ट कितना होता है? एक बटे पच्चीस। कह रहा है कि ये कमी होती है और ये बढ़ जाता है। भैया देखो यदि ये बीस है तो मेरे भाई बीस से इक्कीस होगा, एक बढ़ेगा। पच्चीस से एक कम होगा तो क्या ये चौबीस आएगा?
बोलो। 25 से एक कम 24 आएगा। यदि मैं इसको मल्टीप्लाई करूं, टोटल मल्टीप्लाई करके कितना लिख सकता हूं, 25 दूनी 50, ये जीरो आ जाएगा 500। 24 से करना 24 दूनी आ, कितना आ जाएगा चौरासी, चौरासी तो छियासी आ जाएगा कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। एक मिनट रुको, चौबीस से करना चौबीस और चौबीस दूनी कितना आ जाएगा फोर्टी एट, ये फोर्टी एट आ जाएगा और फोर्टी एट तो फाइव जीरो फोर आ जाएगा। ठीक है, अब कह रहा है जनसंख्या इतनी है तो मेरे भाई five zero four equal to कितने के बराबर है, five five one two two four eight. ऐसे ऐसे नंबर आपके एग्जाम में दिए थे बच्चों। <clears throat> द क्रिएटिव माइंड्स, बेटा खुश रहो, मुस्कुराते रहो और तरक्की करते रहो। ये बताओ क्लियर है कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। सबको ये बात क्लियर है कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। तो अब बताओ ये ये दस दस तिरानवे सात इसको कट करेंगे तो ये वैल्यू दस तिरानवे सात आएगा कि नहीं, बोलो हाँ कि ना बच्चों, बोलो। इसको हम इस तरीके से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कटेगा आपका दस तिरानवे सात, सात चौको अट्ठाईस। इसकी वैल्यू निकालेंगे तो सात पना पैंतीस जीरो जीरो सात पना पैंतीस और सात पना पैंतीस तीन पचे पंद्रह दो सत्रह और सात पना पैंतीस ये पैंतीस तीन, तीन पचे पंद्रह तीन अठारह, आठ पांच कहीं मिल रहा है तो आपका यही ऑप्शन होगा सी। क्लियर हुआ कि नहीं, क्लियर हुआ कि नहीं? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बेटा, इसे 120 को एक्स percent कम किया गया, वही परिणाम में 40 को एक्स percent बढ़ाने पर प्राप्त, तब 210 का एक्स percent 180 के एक्स प्लस दो कितने percent के बराबर होगा? अच्छा क्वेश्चन है, ट्राई दिस वन। पोल आपका ये, ट्राई दिस वन। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा फटाफट बताओ बच्चों, सब लोग ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा फटाफट बताओ, फटाफट बताओ बच्चों क्या आएगा आंसर, क्या आएगा आंसर? टाइमर आपके स्क्रीन पे है, दिख नहीं रहा है क्या? देखो यहां पे कह रहा है किसी संख्या में कितने percent की वृद्धि कर दी गई, किसी संख्या में कह रहा है देखो चौबीस percent है, कह रहा है कि if decreasing 120 by x percent, 120 में एक्स percent घटाया गया, 120 में एक्स percent घटाया गया, ठीक है। अच्छा 120 में एक्स percent यदि मैं घटाऊं तो 120 100 माइनस एक्स अपॉन 100 percent आएगा कि नहीं, बोलो हाँ कि ना बच्चों, ये आएगा कि नहीं? अरे बोलो भाई, सबको क्लियर है कि नहीं, यही आएगा कि नहीं?
ये सबको क्लियर है कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। इतनी बात सबको क्लियर हुई कि नहीं बच्चों? यदि ये चीज आपको क्लियर है तो देखो हम इसको अब आगे बढ़ते हैं। फिर कह रहा है कम किया तो वही परिणाम प्राप्त होगा, तो जो जो 40 को x percent बढ़ाने पे प्राप्त होता है, तो ये जो 120 का x percent कम करने पे होता है, यही 40 का 40 को x percent बढ़ाने पे बढ़ता है, 100 प्लस एक्स अपॉन हंड्रेड। बोलो हाँ कि ना। अच्छा आप लोगों के लिए काम ये करते हैं कि हम लोग क्या पूरा नया बैच ला दें, नया कोर्स ला दें, पूरा नया कोर्स ला दें, बोलो क्या पूरा नया कोर्स ला दें? तुम लोग बोलो तो हम ला दें, बिल्कुल सीक्वेंस है, type by type, type by type कर दें, टाइप बाय टाइप। देखो यदि 100 से 100 ये कट गया, बोलो बेटा, अब देखो यदि 100 से 100 ये कट जाएगा, 100 से 100 ये कट जाएगा, 0 से 0 ये आ जाएगा। एक्स की वैल्यू निकालो, चार तीन बारह, तो तीन सौ minus three x equal to hundred plus x. यदि इधर जाएगा फोर एक्स ये आ जाएगा, four x is equal to two hundred, x will be fifty आ जाएगा कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। ये फिफ्टी आ जाएगा, सब लोग बोलो एक्स बिल भी फिफ्टी आ जाएगा। अच्छा आपका एक्स बिल भी फिफ्टी आ जाएगा, तो आपसे बोला क्या है कि एक्स बिल भी फिफ्टी होगा कि नहीं? बोलो हाँ कि ना बच्चों। तो ठीक है, आपको अभी इन्फॉर्म कर देंगे, टाइप बाय टाइप कोर्स पूरा चलेगा, ठीक है। एक्स बिल भी फिफ्टी आ गया। अब आपसे बोला कि 210 का, अब देखो कह रहा है 210 का एक्स percent का 50 percent, फिफ्टी बटे सौ, दो सौ दस का 50 percent. अब 210 का आप जब 50 percent निकालेंगे, अब ये वैल्यू कितनी आ जाएगी बोलो बेटा? कह रहा है 210 का 50 percent, एक सौ अस्सी के कितने percent कम होगा, तो इसका निकालो, जीरो से जीरो कट गया, पांच एक नम पांच, पांच दूनी दस, एक सौ पांच, और एक सौ अस्सी का सत्तर percent, पचास प्लस एक सौ अस्सी का सत्तर percent, जीरो जीरो काट दो, जीरो जीरो सत्तर अठी छप्पन छह, सात एक नम एक सौ छब्बीस, एक सौ पांच, एक सौ छब्बीस का कितना percent, आपसे यही तो पूछा है, एक सौ पांच, एक सौ छब्बीस का कितना percent, भाई कितना ज्यादा है, इक्कीस ज्यादा है, कितने पे ज्यादा है, एक सौ छब्बीस पे। इसे कट करो, छह आ जाएगा, सौ बटे छह, सोलह से दो बटा तीन percent ऑप्शन सी। बोलो क्या ये बात सबको क्लियर है? किरण की बुक का फुल सोल्यूशन करा दें, बोलो बेटा, बोलो, चलो यही करते हैं।
चलो उसी को कर देते हैं, आप लोग क्यों वरीड होते हो, उसी को कर देते हैं बेटा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, इसे ट्राई करो, टाइमर आपका ये है, वही कर देंगे। सभी लोग ट्राई करें। हम्म, चलो कह रहा है कि देखो ए की आय कि बी की आय से चालीस परसेंट अधिक है, फिर देखो ए की आय बी की आय से चालीस परसेंट पचास परसेंट ए की आय बी की आय से, यदि सौ ये होगा तो ए वन फिफ्टी होगा। फिर कह रहा है ए की आय से चालीस परसेंट की वृद्धि हुई, ए की आय में चालीस परसेंट की वृद्धि हुई, देखो ए की आय की इतनी अधिक है, ए की आय में देखो ए की आय बी की आय से यदि ये इनकम है चालीस परसेंट की इसमें वृद्धि हुई तो दो सौ दस हो जाएगा, पंद्रह चौको साठ, दो सौ दस हुआ कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। फिर कह रहा है और बी की आय में नब्बे परसेंट की वृद्धि हुई, इसमें नब्बे परसेंट की वृद्धि हुई तो एक सौ नब्बे हो गया। तो उनकी संयुक्त आय में प्रतिशत कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई, संयुक्त आय में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। अब संयुक्त आय में बोला तो ये वैल्यू कितनी हो गई, नौ एक दस चार सौ हो गया, और ये कितना आ गया ढाई सौ, ढाई सौ से चार सौ कितना डेढ़ सौ बढ़ा, कितने पे पच्चीस पे गुणे सौ, जीरो जीरो पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, तो साठ परसेंट आपका आंसर हुआ कि नहीं, बोलो हाँ कि ना बच्चों। क्या साठ परसेंट आपका आंसर हुआ, बोलो बच्चों, क्या साठ परसेंट आपका आंसर हुआ, क्लियर हुआ कि नहीं, बोलो बच्चों, इतनी बात सबको क्लियर हुई कि नहीं। इसे ट्राई करो सभी लोग। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, टाइमर आपका ये है, सभी लोग ट्राई करें, सभी लोग ट्राई करें।
सभी लोग ट्राई करें। देखो यहाँ पे कह रहा है ए की आई बी की, ए की आई बी से कितने percent, बीस percent कम है, यदि बी सौ होगा तो ए अस्सी होगा कि नहीं, बोलो हाँ कि ना बच्चों। फिर कह रहा है सी की, सी से डी की आई, अच्छा ये समझो यदि हम इसे कट करें तो बेटा रेशियो पांच रेशियो चार लिख सकते हैं, ए की आई बी से। फिर सी की I D से तीस percent अधिक है, सी की I D से, यदि दस ये होगा तो तेरह ये होगा। फिर कह रहा है डी की आई ए से पच्चीस percent, डी की आई ए से चार, अच्छा डी की आई ए से पांच ये होगा तो चार ये होगा, बोलो हाँ कि ना। डी की आई ए से पच्चीस percent कम है तो चार ये होगा, तीन ये होगा, चार तीन होगा, बोलो हाँ कि ना, चार तीन होगा कि नहीं, बोलो हाँ कि ना बच्चों। ये सबको क्लियर है। अभी देखो ये चार तीन हो गया, यहां पे ए ए तो बराबर है, यहां डी नहीं बराबर है, बोलो बच्चों ए और डी को हमें बराबर करना पड़ेगा। कह रहा है ए की आई बी से बीस percent कम है, ए की आई बी से बीस percent कम है, ठीक है। सी की I D से तीस percent अधिक है, सी की I D से तीस percent तेरह हो गया अधिक है। यदि डी ए से, डी ए से पच्चीस percent कम है, सौ ये होगा, पचहत्तर ये होगा। अभी हमें डी और ए की वैल्यू बराबर करनी है बच्चों, तो देखो सी और डी यदि हम इसको अलग अलग नंबर से लिखते हैं, ये तेरह था, ये दस है, ये चार है, ये पांच है, ठीक, इसको नहीं है, इसको ऐसे लिखो, चार पांच है, इसको ब्लू से लिखो, तो नंबर अलग अलग है, इनको दोनों को बराबर करना है, तो यदि हम दस का यहां पे मल्टीप्लाई करेंगे तो दस का हमें यहां करना पड़ेगा, और दस का इधर करेंगे तो चालीस ये आ जाएगा, पचास ये आ जाएगा। अच्छा हमें तीन का इधर करना पड़ेगा तो ये नंबर बराबर हो जाएगा, तो हमारा रेशियो क्या ये आएगा, चालीस पचास उनतालीस और तीस, यही रेशियो आएगा, बोलो हाँ कि ना। चालीस पचास उनतालीस तीस, हमारा क्या यही रेशियो आएगा कि नहीं, बोलो हाँ कि ना बच्चों। जब हमारा यही रेशियो आएगा तो ए बी सी डी का रेशियो तो हमारा यही आया ना, तो जब ए बी सी डी का हमारा रेशियो ही आएगा तो हमें किसका, बी और सी का निकालना है, बी और सी का। यदि बी और सी का रेशियो निकालते हैं तो पचास रेशियो उनतालीस, यदि हम बी की सी में निकालें, सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, इसे हम ये लिख सकते हैं बेटा सौ बटे सेवेंटी एट, तो हम इसे क्या लिख सकते हैं, सी इक्वल टू ये लिख सकते हैं कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। रिड्यूस syllabus कहाँ भैया, दो हजार इक्कीस बाईस का रिड्यूस syllabus क्या है, ये रिड्यूस syllabus का है बेटा 0.78, तो C equal to 0.78 B मिलेगा कि नहीं बोलो, हाँ कि ना? क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करो। तो I think ये आपका ऑप्शन कौन सा, बी ऑप्शन। क्लियर है? यहाँ पे सी ऑप्शन नहीं, B option, C equal to 0.7 B, ठीक है, B option is right answer. ये क्लियर है कि नहीं बोलो, हाँ कि ना बच्चों? नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करो। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? पोल आपका ये, ट्राई this one. इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? फटाफट ट्राई करो, सब लोग ट्राई करो। अच्छा टाइमर तो मैंने दिया ही नहीं, ये लो, क्या आएगा आंसर सभी लोग बताएँ। देखो यहाँ पे कह रहा है चीनी के मूल्य में 17% वृद्धि की खर्च में, देखो हमें पता है प्राइस इज टू कंजम्पशन बराबर एक्सपेंडिचर। यदि मैं प्राइस बोलूं कितना है, प्राइस 17% की वृद्धि हो गई, 100 से 117 हुआ। फिर कंजम्पशन में कह रहा है 7% की वृद्धि कर दी, तो कंजम्पशन में तो उसके खर्च में कितने का है, कंजम्पशन में 7% की वृद्धि कर दी, तो 7% की वृद्धि कर दी और उसके मूल्य में, तो उसके, अ, मतलब क्या है, by what percent correct decimal place should be reduce the consumption. Consumption X और वाई हो गया, ये आपका, अ, कितने एक सौ से एक सौ सात, इसे कट करेंगे तो आपका y upon x equal to एक सौ सात अपॉन एक सौ सत्रह, कितना बड़ा दस, एक सौ सत्रह पे गुणे सौ। तो आपको देखो ये बहुत कैलकुलेशन पड़ जाएगा इस तरीके से, तो आपको इसको इफेक्टिव रेट भी निकाल के लगा सकते हो। ए, जैसे इफेक्टिव रेट में क्या है, कभी प्राइस कंजम्पशन है, तो आपको कभी भी इन दोनों का मल्टीपल पे मिले तो आप price percentage plus consumption percentage plus price is to consumption बटे सौ percentage equal to expenditure percentage.
ठीक है, ये आप लगा सकते हो। तो प्राइस percentage प्लस बढ़, मतलब सत्रह बढ़ रहा है, ठीक है, आपको कंजम्पशन पूछा है बेटा, यही पूछा है ना, सत्रह सात percent किसमें, खर्च में वृद्धि हो गई, प्लस सत्रह इस टू सी बटे हंड्रेड, ये percentage पूछा है, percentage equal to seven percentage, ये इधर जाके माइनस हो जाएगा, क्लियर है कि नहीं? तो कितना आ जाएगा, माइनस का दस percent. तो यदि आप इसे लिखोगे सात तो एक सौ सत्रह, देखो आएगा वही, चाहे उधर से सॉल्व करो चाहे इधर से सॉल्व करो, ठीक है। यदि इधर ले जाओगे तो दस percent आ जाएगा और इधर से कितना आ जाएगा एक सौ सत्रह, सौ इक्वल टू माइनस का दस percent, माइनस का दस percent सी इक्वल टू एक हजार बटे सत्रह, एक सौ सत्रह। तो आपको सतवटी छप्पन एक आठ आठ पांच, तो एट पॉइंट के आसपास मिलेगा, एट पॉइंट वन आपका आंसर होगा। ये आपका कितना आ जाएगा एट पॉइंट वन, चाहे उधर से करो चाहे इधर से करो, आपका आंसर वही आएगा। क्लियर है कि नहीं? थोड़ा कैलकुलेशन बड़ी टे, टेढ़ी मेढ़ी दे दी थी, इसलिए आप लोगों को इस चीज में प्रॉब्लम हो गई थी। जरा सभी लोग इसे ट्राई करो, इसे ट्राई करो, सभी लोग ट्राई करें। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा फटाफट बताएं बच्चों, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा फटाफट बताएं। हम्म, इसे ट्राई करो। राजू की आय में जैसे टाइमर आपका ये, फटाफट बताएं। जैसे हम देखते हैं कि if the income of Raju is twenty, कितना आ जाएगा, जल्दी से ट्राई करो। देखो यह हम यदि बोले राजू की आय में 25 percent अधिक है, राजू की आय, राजू की आय उसके व्यय से, देखो एक्सपेंडिचर आय income expenditure plus saving, Raju की आय उसके व्यय से, राजू की आय उसके व्यय से, यदि व्यय उसका 100 है 120 अधिक है, सेविंग उसकी 20 होगी, ठीक है। यदि उसके आय में 60 percent की वृद्धि हो गई, 60 percent की वृद्धि करो बरछंग बहत्तर, वन नाइनटी टू, उसके व्यय में सत्तर percent एक सौ सत्तर, कितना ये बाईस हुआ क्या? हाँ बिल्कुल। कितना बढ़ा? दो बढ़ा, कितने पे? बाईस पे, बीस पे गुणे सौ, तो क्या आपका दस percent की वृद्धि हो गई? बोलो बच्चों, दस percent बढ़ेगा ना? ये सब आपके आए हुए क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा फटाफट, सभी लोग इसे ट्राई करो। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? सभी लोग इसे ट्राई करो। जब किसी वस्तु के मूल्य में बीस percent की कमी हुई तो उसके बिक्री में एक्स percent की वृद्धि हुई, तो राजस्व में प्रति साठ percent की वृद्धि हुई, तो उसका मान क्या है? सभी लोग इसे ट्राई करो। बीस percent की वृद्धि कमी हुई और उसके बिक्री में एक्स percent की वृद्धि हुई, एक्स percent की वृद्धि बीस percent की कमी। टाइमर आपका ये, सभी लोग ट्राई करें। अच्छा, आप सभी लोग वीडियो को लाइक भी करते जाओ बच्चों। डी देखिए यहाँ कह रहा है किसी वस्तु के मूल्य में बीस percent की वृद्धि हो गई, तो प्राइस ये है, कंजम्पशन ये है, एक्सपेंडिचर ये है। तो जैसे प्राइस में कितना कह रहा है कि राजस्व में, अच्छा टैक्स इज टू रेवेन्यू, मूल्य, the price of item is the sales of increase by X percent, what there increase sixty percent receipt, तो of the revenue, receipt of the revenue X will be, तो आपको एक्स की वैल्यू बतानी है। देखो आपको सीधी सी बात है, मूल्य और बिक्री में इतने के percent की वृद्धि हुई, राजस्व में इतने, रेवेन्यू इतना हो गया। Price and sales equal to revenue, price कितना बढ़ रहा है, बीस percent रिड्यूस हो रहा है, सौ से अस्सी हो गया। आपसे सेल्स के बारे में पूछा है, तो ए बी मान लो, और ये क्या बोल रहा है, साठ percent इंक्रीज, सौ से एक सौ साठ, इसे कट करो, ये कट गया दो, तो बी और एक है तो दो से एक हो गया, भैया एक से एक एक बढ़ रहा है गुणे सौ, तो क्या हंड्रेड percent होगा? बोलो हाँ कि ना, हंड्रेड percent आपका आंसर कौन सा, सी ऑप्शन, सी आएगा बेटा, not a D, क्योंकि देखो सौ से अस्सी ए बी, तो भैया ये ए ओल्ड था बी पुराना था, तो ए से बी कितना है, दो से एक ही तो बढ़ा। समझ में आया कि नहीं? तो फार्मूला तो यही होता है, price is to sales, price is to sales equal to revenue, होता तो यही है ना।
अगला क्वेश्चन देखो, यदि किसी संख्या में सोलह percent फिर चौदह percent बढ़ाया गया, इस प्रकार प्राप्त संख्या में तीस percent घटा दिया गया। ये है आपका, ट्राई करो इस क्वेश्चन का आंसर। देखो इसे हम सॉल्व करते हैं। यदि हम इसे देखते हैं, किसी संख्या में पहले सोलह percent फिर चौदह percent बढ़ाया जाता है, इस प्रकार संख्या में तीस percent घटाया जाता है। पहले से संख्या में सोलह percent, जैसे आपका सोलह percent बढ़ाया गया, कोई संख्या है सोलह percent एक सौ सोलह, फिर चौदह percent बढ़ाया गया एक सौ चौदह, ठीक है, फिर तीस percent. देखो हम इसको इफेक्टिव रेट से करें ज्यादा अच्छा है, क्योंकि कॉन्जिक्यूटिव है, तो सोलह percent प्लस चौदह percent प्लस सोलह, कोई चीज लगातार बढ़ाई घटाई जाती है तो हम इसको इस वाले फार्मूले को यूज करते हैं। बोलो बच्चों, तो हमारा ये आ गया सोलह चौदह तीस आ गया, तीस percent, और ये कितना आ गया सोलह चौको चौसठ, सोलह चौको चौसठ चार छह छह एक दो बाईस, टू पॉइंट टू फोर, तो thirty two point two four percent आ गया कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। अच्छा फिर तीस percent घटाया गया, थर्टी टू पॉइंट टू फोर, यदि हम इसे घटा भी रहे हैं, बेटा समझ में आ रहा है कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। सोलह चौको चौसठ और सोलह का नाम छह बाईस, ठीक है। अब ये क्या है थर्टी टू, अभी कह रहा है कि मूल संख्या में वृद्धि या गिरावट का शुद्ध परिणाम प्रतिशत तीस percent घटाया जाता है। फिर देखो बत्तीस percent माइनस तीस percent प्लस बत्तीस दशमलव दो चार गुणे तीस माइनस का बटे सौ, यही करेंगे कि नहीं। अच्छा दो पॉइंट ये आ जाएगा, <clears throat> दो पॉइंट ये आ जाएगा और दो, ये दो प्लस का आएगा और इधर मल्टीप्लाई करेंगे माइनस का आ जाएगा। तो बताओ इसमें गिरावट आएगा, और गिरावट कितने का आएगा, एक पूर्णांक तक बताना है, निकटतम पूर्णांक तक बताना है, बहुत ज्यादा नहीं, एक निकटतम पूर्णांक तक बताना है बच्चों, बताओ जल्दी से। तो ये 2.24 आएगा माइनस तीन तिक्का नौ तीन दूनी छह, ये minus seven point nine point आएगा, नाइन पॉइंट माइनस ये तीन तिक्का नौ, नौ आएगा और नौ और तीन यदि दो देखा जाए तो सात माइनस सेवन, सेवन percent की गिरावट आएगी, ऑप्शन सी। क्लियर हुआ कि नहीं?
सबको क्लियर हुआ ना? तो नियर अबाउट हमें चेक करना होता है। अगला क्वेश्चन इसे ट्राई करो, इसका आंसर क्या आएगा? जब किसी वस्तु के मूल्य में 25% कम कर दिया तो उसकी बिक्री एक्स परसेंट बढ़ गई, यदि बिक्री में आय में 20% वृद्धि होती है तो एक्स का मान क्या होगा? जल्दी से ट्राई करें, टाइमर आपका ये, ये टाइमर है, फटाफट बताएं बच्चों। किसी वस्तु के मूल्य को 25% कम कर दिया जाता है, फिर बिक्री एक्स परसेंट बढ़ाया जाता है, बिक्री आय में 20% की वृद्धि होती है। जैसे किसी वस्तु के मूल्य में 25% कम कर दिया गया, 25% कम करते हैं, 100 से कितना आ गया मूल्य, और बिक्री फिर उसके बिक्री आय में, तो भाई देखो यहाँ पे फिर increase 20% receipt of the revenue, same वही है। तो देखो sales is to price equal to revenue, sales कितना है पता नहीं, रिड्यूस प्राइस कितना है, अच्छा 100 से 75, ये कितना 100 से 120, इसे कट करो, B upon A equal to एक सौ बीस बटे पचहत्तर आ जाएगा, इसे काटो ट्वेंटी फोर और ये कितना आ जाएगा 15, इसे काटो ये 3, ये कितना 8, कितना बढ़ गया 5 बढ़ गया कितने पे, यही है कि नहीं बोलो हाँ कि ना बेटा। हम्म, ये 5 आएगा, 3 बढ़ रहा है, 5 पे गुणे 100, क्या 60% आएगा बोलो बच्चों? 50% नहीं 60% आएगा। द क्रिएटिव माइंड्स, समझ में आया कि नहीं? समझ में आ रहा है कि नहीं बोलो हाँ कि ना बच्चों, कि नहीं? इसे ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? टाइमर आपका ये है, सभी लोग ट्राई करो बच्चों, क्या आएगा? सभी लोग ट्राई करो, सभी लोग ट्राई करो, टाइमर आपका स्क्रीन पे ये है, सभी लोग बताएं, मैं कमेंट का वेट कर रहा हूं, सभी लोग ट्राई करें।
सभी लोग करें बेटा, ठीक। देखो यहाँ पे आपका ये क्वेश्चन है, एक परीक्षा में तिरपन percent उम्मीदवार विज्ञान से, पांच percent गणित से असफल हो जाते हैं, चालीस percent दोनों में। अच्छा देखो यहाँ पे ध्यान रखना है, असफल सफल दोनों का देखा जाता है। क्लियर है कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। यहाँ पे हम ये देखते हैं परीक्षा में तिरपन percent उम्मीदवार विज्ञान में, पांच percent गणित में असफल हो जाते हैं, चालीस percent दोनों में। ध्यान रखना असफल जो होते हैं दोनों में होते हैं। क्वेश्चन ऐसे बनता है, तिरपन percent इसमें हुआ, तिरपन percent किसमें हुआ, हम्म तिरपन percent इसमें हुआ, चालीस percent इसमें हुआ, पांच percent इसमें हुआ। क्या ये अड़तालीस percent यहां होगा और पैंतीस percent यहां होगा? बोलो क्लियर हुआ कि नहीं? चालीस percent यहां होगा, पैंतालीस percent यहां होगा। क्लियर है कि नहीं? क्लियर है? अभी इसे कितना लिख ले, यहां पे देखो बेटा फेल हो गया टोटल। अच्छा फेल हो गया तो इसे क्या लिखें, पांच और ये पांच चालीस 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 और कितना आ गया चालीस, अट्ठासी percent. अट्ठासी percent दोनों विषय में कितने percent उत्तीर्ण हुए, आपसे क्वेश्चन पूछा। असफल होता चालीस percent दोनों में असफल है, ठीक, पांच percent इसमें हुए। अच्छा पांच percent दोनों में नहीं, मैंने उल्टा लिख दिया बेटा, डेटा डेटा उल्टा लिखा है यहाँ पे, यहाँ पे मैंने डेटा उल्टा लिखा है, ये पांच percent यहां नहीं होगा, यहां पांच percent यहां नहीं होगा, ठीक है। पांच percent कहां होगा, यहां होगा, असफल हुए चालीस percent दोनों में हुए, पांच percent कहां, यहां पे। वैसे क्वेश्चन बाय मिस्टेक है क्योंकि आपकी जो ये वैल्यू है, ये वैल्यू चालीस percent, ये वैल्यू दोनों से कम होनी चाहिए, ये वैल्यू दोनों से कम होनी चाहिए क्योंकि यहाँ पे अड़तालीस percent और चालीस percent, यहाँ पे देखो ये पांच percent की जगह इंग्लिश में अड़तालीस percent दे रखा है, यहाँ कितना अड़तालीस percent और चालीस percent दोनों में फेल हो रहा है, ठीक है ना। इफ चालीस percent फोर फोर सब्जेक्ट, चालीस percent ये है और अड़तालीस percent क्या है, ये है। तो इसको मैं फिर से एक बार बनाता हूं क्योंकि यहाँ इंग्लिश में सही लिखा है। ध्यान रखना आपका जो क्वेश्चन है इस तरीके से होना चाहिए, जैसे ये फिगर बनाया, ये फिगर बनाया, हमने बोला कि ये ए percent है, जैसे ये वैल्यू है, देखना ये यदि ये बाईस percent है, यदि मैंने इसको बोला चालीस percent है, यदि ये चालीस percent है, यदि ये साठ है, ये आपका कितना है छप्पन percent है, तो ये वैल्यू आपकी होनी चाहिए तीस percent, मतलब ये वैल्यू आपकी इन दोनों से कम होनी चाहिए, जो मिडिल वैल्यू है इन दोनों से कम होनी चाहिए। क्वेश्चन आपका जो कह रहा है इसमें हम लोग देखते हैं बेटा, कि बोला तिरपन percent उम्मीदवार विज्ञान में, इसे तिरपन percent विज्ञान में, ठीक है, और इसमें क्या है अड़तालीस percent इसमें, और चालीस percent बेटा किसमें, इसमें, तो चालीस percent ये है तो इसे तेरह percent, इसे आठ percent, बोलो हाँ कि ना। अच्छा असफल कितने हुए अड़तालीस और तेरह कितना आ गया बेटा, यदि हम अठारह तीन इक्कीस, इकसठ percent हुआ कि नहीं, इकसठ percent ये हुआ तो फेल थर्टी नाइन percent ये हुआ क्या, आपका आंसर कौन सा बी, ठीक है, क्लियर है कि नहीं अनिल कुमार, क्लियर है कि नहीं। ध्यान रखना ये क्वेश्चन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि जो ये दोनों वैल्यू हैं ये इस वैल्यू से बिग होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए, बड़ी होनी चाहिए, क्लियर है कि नहीं। अगला क्वेश्चन देखो बेटा, आपको स्क्रीन में अगला क्वेश्चन ये रहा, सभी लोग इसे ट्राई करो, सभी लोग इसे ट्राई करो। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, टाइमर आपका ये है बच्चों, इसे ट्राई करो, इसे ट्राई करो। ये कह रहा है कि बारह हजार की राशि पंद्रह महीने के लिए दस percent प्रतिवर्ष के हिसाब से छमाही निवेशित की जाती है, पंद्रह महीने के अंत में दशमलव के एक स्थान तक उसका राशि ब्याज ज्ञात करें। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, क्लियर है कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। सभी लोग इसे ट्राई करो, सभी लोग ट्राई करो। देखो दो percent हमें इफेक्टिव रेट इसका निकालो बेटा। जैसे हमने ये देखा कि बारह percent पंद्रह महीने के लिए दस percent प्रतिवर्ष के हिसाब से छमाही निवेशित की जाती है, ठीक है। पंद्रह मंथ के लिए दस percent per annum compounded half yearly, compounded half yearly है तो कंपाउंडेड हाफ ईयरली दस percent को हमें दो से डिवाइड करना पड़ेगा पांच percent. और कितने, what is the percentage gain if the end of fifteen month the correct one decimal place. आपको फिफ्टीन मंथ का निकालना है बेटा। टू ईयर का आप देखो फिफ्टीन मंथ का हम ये टू ईयर का यदि आप निकालते हो तो आप ऐसे लिखोगे पांच percent प्लस पांच percent plus five is to five बटे सौ, दस ten point two five percent लिखोगे, बोलो हाँ कि ना, ten point two five percent लिखोगे। इसमें आपसे पूछा है दशमलव के, हिंदी में इंग्लिश में पढ़ो, what is the percentage, percentage पूछा है बेटा, रेट percent पूछा है आपसे, रेट percent पूछा है मुन्ना, ठीक है। अच्छा 2.5 ईयर के लिए आपको यदि निकालना हो, 2.5 ईयर के निकालना हो, 2.5 ईयर ही तो आपका होता है, 2.5 ईयर मतलब आपका 15 मंथ होता है कि नहीं बच्चों, बोलो हाँ कि ना। 2.5 ईयर ही आपका 15 मंथ होता है, बोलो 2.5 ईयर यदि आपका 15 मंथ होता है तो इसे हम क्या बोलेंगे, ये फाइव मंथ का क्या आ गया? फाइव मंथ का यदि हम देखते हैं, फाइव मंथ मतलब टू पॉइंट फाइव मंथ मतलब सिक्स मंथ, सिक्स मंथ मतलब इसका आधा नहीं आ जाएगा, फाइव percent का फिर आधा कितना आ जाएगा, टू पॉइंट फाइव। तो टू पॉइंट फाइव percent यदि हम फाइव सिक्स मंथ का देखें, सिक्स मंथ या point five year, six month देखा जाए या point five year one by two year का देखा जाए, बात तो बराबर है ना बच्चों। तो सिक्स मंथ का यदि हम इधर निकालेंगे तो हमारा ये पॉइंट टू पॉइंट फाइव आ गया। बोलो हाँ कि ना बच्चों, ये 2.5 आएगा कि नहीं? सबको ये बात क्लियर हो पा रही है कि नहीं? अच्छा, ये 2.5 आएगा तो हमें अब टोटल निकालना है इफेक्टिव रेट 10.25 प्लस 2.5 और प्लस ये percentage में रहेगा 10.25 गुणे 2.5 बटे हंड्रेड। समझ में आ रहा है क्या? बोलो। इसे हम देखते हैं 12.5 और इधर हम देखें 2.5, 2.5, 12.5 के आसपास आ रहा है। बोलो बेटा, तो आपको <coughs> 12 पॉइंट के ऊपर जाएगा तो आपका 13 पॉइंट percent आएगा, 13 पॉइंट percent डी नहीं आएगा। 12.9 यदि देखा जाए, एक सही प्रतिशत ज्ञात कर दशमलव के एक स्थान तक सही percent, तो दशमलव के एक स्थान पे यदि देखा जाए तो यहाँ पे हम इसे पूरा सॉल्व करना पड़ेगा क्योंकि बहुत नियर अबाउट दे रखा है। हमने देखा इधर देखो, इसे हम मल्टीप्लाई करें पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, यदि हम इसे देखें, हम्म ये कितना आ गया, पाँच दो सात, हम्म पाँच दो सात बारह दशमलव सात पांच ये आ जाएगा प्लस, अब ये आपको डिवाइड करना पड़ेगा, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पांच और बारह और पच्चीस दूनी पचास, दो छह और छह और पच्चीस एक नम पच्चीस, अभी कितना आ जाएगा, आ, आ, दो दो चार, एक दो तीन चार, ये आ जाएगा। तो इसे बारह और सात पांच बारह, तो तेरह के आसपास जा रहा है, ट्वेल्व से ऊपर जा रहा है, तो तेरह के आसपास आपका आंसर ये आएगा, ए आएगा, तेरह के आसपास जा रहा है। क्लियर है कि नहीं? बोलो हाँ कि ना बेटा, तेरह के आसपास जा रहा है ना, तेरह के ऊपर जाएगा, ठीक है। क्लियर है कि नहीं? बोलो हाँ कि ना, बोलो क्लियर है बेटा। अगला क्वेश्चन ट्राई करो, इसका आंसर क्या आएगा, सभी लोग ट्राई करो, इसे ट्राई करो। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा कि ए, देखो यहां पे हम क्या लिखे, ए, ए की आय बी से 40 percent अधिक है। यदि ए की आय बी से 40 percent अधिक है, ए यदि 140 है, बी 100 है, तो बी की आय से कितने percent कम है? तो बेटा ये कितना कम है, 40 कम है, कितने पे, 140 पे, गुणे 100, 0 0 2 और 7, तो क्या हम दो सौ बटे सात percent बोलेंगे? कौन सा ऑप्शन, डी। क्लियर है कि नहीं?
इसे ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इसे ट्राई करो। पोल आपका ही है बच्चों, इसे ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, फटाफट ट्राई करो, सभी लोग ट्राई करें, फटाफट बताएं। हट गया मैं। देखो यहाँ पे कह रहा है कि मनोरंजन पे शेष तो लिखा नहीं, चौबीस percent, सोलह percent, बारह percent, सोलह बारह अठारह अट्ठाईस, अट्ठाईस और चौबीस कितना आ गया, बासठ, अट्ठाईस। समझ में आ रहा है? अट्ठाईस आपने ये लिखा और प्लस चौबीस, आठ चार बारह, फिफ्टी टू percent, तो फिफ्टी टू percent खर्च हो रहा है, बच कितना रहा, अड़तालीस percent. बोलो बच्चों, अड़तालीस percent बराबर कितने के, जो यही बचा थ्री टू एट एट, बोलो यही है कि नहीं बच्चों, थ्री टू एट एट है कि नहीं। इसको हमने कट किया तो ये आपका सिक्सटी एट पॉइंट फाइव आ जाएगा। हंड्रेड percent इक्वल टू आप इसे मल्टीप्लाई करोगे सिक्सटी एट फाइव जीरो। क्लियर है कि नहीं, सबको क्लियर है? अगला क्वेश्चन ट्राई करो बेटा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। ए अपनी आय का बारह percent राशि बचा कर इतना रुपया खर्च करता है, दो, दो सोलह एक सौ अट्ठाईस खर्च करता है, बारह राशि बचाता है, दो कॉमा सोलह एक सौ अट्ठाईस रुपए खर्च करता है, तो उसकी कुल आय क्या है। सभी लोग ट्राई करो, ये आपका पोल, इसे ट्राई करो, सभी लोग ट्राई करो, सभी लोग ट्राई करो। सर आपकी क्लास सेम टाइम पे होती है? यस मोहम्मद कासिम, मेरी डेली क्लास इसी टाइम पे होती है, सभी लोग इस समय क्लास जरूर लिया करें, ठीक है। सभी लोग इसे ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा फटाफट बताओ। देखो हम लोग इसे करते हैं, सब लोग देखना। यदि हम इसे देखें बेटा तो हमारा एक आय अपनी बारह percent बचा, बचत करती है तथा दो हजार दो सौ सोलह एक सौ अट्ठाईस रुपए खर्च करती है, कुल आय कितनी है। अच्छा एक बार बताओ, बारह percent यदि खर्च करती है तो बचता कितना, अट्ठासी percent होगा कि नहीं। अट्ठासी percent इक्वल टू हमारा दो सौ सोलह एक सौ अट्ठाईस रुपए है कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। दो सौ सोलह एक सौ अट्ठाईस, बोलो बेटा अट्ठासी percent. बोलो बच्चों, अट्ठासी percent तो इसे हम टू फोर फाइव सिक्स बोल सकते हैं, इसको इससे कट करेंगे तो देखो ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, ग्यारह कन्नम ग्यारह दस, ग्यारह नैया निन्यानवे, और आपको ग्यारह कन्नम ग्यारह, अच्छा दस आएगा एक सौ छः, और ग्यारह नैया निन्यानवे, इसे हम कट करेंगे तो ये वैल्यू आपको कितनी मिल जाएगी, टू वन सिक्स एट, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, ग्यारह नैया निन्यानवे और नौ सात सोलह, एक सौ छः आएगा ना, हाँ एक सौ छः, सात इकहत्तर, ग्यारह छक्का छाछठ और पाँच बावन, ग्यारह बावन, ग्यारह चौको चौवालीस और ग्यारह अट्ठे अट्ठासी। इसे कट करेंगे, ये आठ दूनी सोलह और छत्तीस, आठ चौको बत्तीस, आठ पंचालीस, अड़छंग अड़तालीस, तो two four five six double zero आपका आंसर आएगा हंड्रेड percent में, ऑप्शन सी। क्लियर है कि नहीं बोलो बच्चों, क्लियर है ना? अगला क्वेश्चन ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा फटाफट ट्राई करो। ये आपका टाइमर है, सभी लोग इसे ट्राई करें, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा सभी लोग ट्राई करें, फटाफट बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। इसी टाइम पे रोज होती है यूट्यूब पे क्लास, ठीक है बेटा, सभी लोग इसे ट्राई करें। कह रहा है कि आठ percent की वृद्धि होती है, छह percent की कमी होती है। सभी लोग ट्राई करें। हम्म चलिए देखिए यहाँ पे हम लोग इस तरीके से लिखते हैं कि आठ percent की वृद्धि होती है। तो पहले साल 2014-15 में पहले साल आठ percent की वृद्धि होती है, आठ percent का फ्रैक्शन पार्ट यदि देखते हैं तो दो बटे कितना आता है पचास, और फिर छह percent का यदि फ्रैक्शन पार्ट देखें तो तीन बटे पच्चीस, तीन बटे पचास, तो यदि हम देखें पचास से वृद्धि है तो बावन होगा, सॉरी पच्चीस आएगा, ये पच्चीस होता है, तो पच्चीस से सत्ताईस होगा, तीन की वृद्धि तो पचास से सैंतालीस होगा कि नहीं, बोलो हाँ कि ना, बोलो बच्चों, पचास से सैंतालीस होगा, बोलो ये बात क्लियर हुई कि नहीं सबको, ठीक है। ये पचास से यदि सैंतालीस हुआ बच्चों, तो अब मेरी एक बात, ये बात समझ में आ गई होगी कि इसका मल्टीप्लाई करें टोटल कितना है बारह सौ पचास और इसका सत्ताईस गुणे सैंतालीस, क्लियर है।
क्लियर है कि नहीं? इसको यदि हम मल्टीप्लाई करें तो इसको हम क्या लिख सकते हैं? अच्छा वैल्यू आपको बतानी है, वैल्यू कितनी की होगी, आपको ये वैल्यू निकालनी है, बस उसके बराबर कर देना है। ये वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, जो भी है आपको ये वैल्यू निकालनी है। ये वैल्यू कितने की है, सैलरी कितनी थी बेटा, सेवन सेवन एट, ये वैल्यू आपको निकालनी है। ये वैल्यू आपको दे रखी है, देखो बड़ी कठिन कठिन डिजिट दे रखी थी इस बार, two three four seven seven eight, और आपको ये वैल्यू निकालनी थी, ये वैल्यू निकालनी थी। क्लियर है कि नहीं? आपको ये वैल्यू निकालनी थी और ये वैल्यू निकालेंगे तो आपका ये 63 वाला आंसर आएगा, two three one two six three answer आ जाएगा। अच्छा, ये वैल्यू को कैलकुलेशन करने का आसान तरीका भी मैं आपको बता दूंगा, बस आप लोग वेट करिएगा, ठीक है। वैसे आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं अपने अगले session में। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, ठीक है। आप सभी लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और आप लोग लग रहा है कोई कंटेंट से छेड़छाड़ हुई है तो आप लोग रिपोर्ट करके विन कर सकते हैं। और वैसे आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं अपने अगले session में। Thank you so much, जय हिंद, bye bye, take care. SSC combat में पार्टिसिपेट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। और thank you so much, video को लाइक करें, शेयर करें।